हेलो गाइस, क्या हाल चाल है? उम्मीद है कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। अगर हम बीस हज़ार से नीचे बात करते हैं स्मार्टफोन्स की, तो दो प्रोसेसर आपको कॉमन मिलते हैं, Snapdragon 695 और Mediatek Dimensity 6300। आज देखते हैं कि इन दोनों में से कौन सा बेस्ट है, कौन सा आपके लिए बेटर वैल्यू प्रोवाइड करेगा, किस में अच्छी परफॉर्मेंस है, किस में अच्छी गेमिंग है। लॉन्च डेट की बात करते हैं तो 695 अक्टूबर 2021 में लॉन्च हुआ और Dimensity 6300 अप्रैल 2024 में। 6300 लेटेस्ट है यहाँ पर। अगर हम फैब्रिकेशन प्रोसेस की बात करते हैं, दोनों ही हमारे 6 नैनोमीटर की टी एस एम सी प्रोसेस पर फैब्रिकेट। देखिए प्रोसेस क्या होती है हमारी फैब्रिकेशन, जितनी कम होगी उतनी ही आपकी पावर एफिशिएंसी ज़्यादा होगी। आपके स्मार्टफोन की जो बैटरी है ना वो उतनी कम कंज्यूम होगी जितनी कम इसकी जो हमारे फैब्रिकेशन प्रोसेस है उतनी होगी। दो इसमें होती है, एक टी एस एम सी फैब्रिकेट करता है और एक सैमसंग फैब्रिकेट करता है, जिसमें टी एस एम सी को ज़्यादा अच्छी फैब्रिकेशन प्रोसेस माना जाता है। तो यहाँ पर दोनों में पावर एफिशिएंसी लगभग इक्वल होने वाली है। तो हम यह कह सकते हैं कि यहाँ पर तो मुकाबला फैब्रिकेशन प्रोसेस में टाई ही रहता है। अगर हम बात करते हैं इनके आर्किटेक्चर की, दोनों ही हमारे 64 बिट ऑक्टा कोर आर्किटेक्चर पर बेस हैं, यानी कि दोनों में ही 8 कोर्स हैं। परफॉर्मेंस की अगर हम बात करते हैं तो स्नैपड्रैगन का 695 5G जो लगभग 2021 में लॉन्च हुआ, उस टाइम पे भी इसने अपने स्मार्टफोन के अंदर, अपने प्रोसेसर के अंदर कॉर्टेक्स ए सेवेंटी एट की कोर्स प्रोवाइड की थी। दो कोर्स यहाँ पर कॉर्टेक्स ए सेवेंटी एट की देखने के लिए मिलती हैं, जो 2.2 गीगाहर्ट्ज़ तक क्लॉक हैं, और 6 कोर्स मिलती हैं कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव की, जो 1.8 गीगाहर्ट्ज़ तक क्लॉक हैं। अगर हम Mediatek Dimensity 6300 की बात करते हैं, वहाँ पर दो कोर्स मिलती हैं कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सिक्स की, जो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ तक क्लॉक है, और 6 कोर्स मिलती हैं कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव की, जो 2 गीगाहर्ट्ज़ तक क्लॉक है। देखिए जो कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव है वो एफिशिएंसी कोर्स होती हैं, तो दोनों में सेम एफिशिएंसी कोर्स हैं, 6 कोर्स है दोनों के अंदर। ये कोर्स हमारे तब काम करती है जब कोई आप हाई एंड टास्क नहीं कर रहे होते। अगर आप कोई हाई एंड टास्क कर रहे हैं तब आपकी परफॉर्मेंस कोर वर्क करती हैं। जो Snapdragon 695 में कॉर्टेक्स ए सेवेंटी एट की हैं और 6300 में कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सिक्स की हैं। तो परफॉर्मेंस में तो यहाँ पर Snapdragon 695 क्लियरली बाजी मार लेता है, क्योंकि Cortex A seventy eight cores Cortex A seventy six से लगभग 40% बेटर है। तो यहाँ पर हम एक पॉइंट देना चाहेंगे Snapdragon 695 को। चलिए आगे बढ़ते हैं और जीपीयू की बात करते हैं, जिस पर गेमिंग काफ़ी ज़्यादा डिपेंड होती है। अगर हम बात करते हैं Snapdragon 695 की, तो वहाँ पर एड्रेनो का 619 जीपीयू यूज़ हुआ है, जो 950 मेगाहर्ट्ज़ तक क्लॉक है। अगर हम Dimensity 6300 की बात करते हैं तो वहाँ पर माली का G fifty seven M C two G P U use हुआ है, जो one point zero seven two गीगाहर्ट्ज़ तक क्लॉक है। तो इन दोनों ही अगर हम जी पी यूज़ की बात करते हैं तो हम स्कोर को अगर लेकर के चलें तो कंप्यूट स्कोर होता है इसमें वन फोर सिक्स सिक्स पॉइंट्स मिलते हैं डायमेंसिटी सिक्स थ्री डबल जीरो को, और लगभग वन टू सिक्स सिक्स पॉइंट मिलते हैं वन टू थ्री वन के आसपास Snapdragon 695 को। तो गेमिंग यहाँ पर डायमेंसिटी 6300 की गजब होने वाली है Snapdragon 695 के कंपैरिजन में। अगर हम कैमरा की बात करते हैं, दोनों में लगभग same to same camera setup दिया हुआ है। 108 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सपोर्ट करते हैं दोनों ही, और 16 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा सपोर्ट करते हैं। थोड़ा डिफरेंस वीडियो रिकॉर्डिंग में आता है। Snapdragon 695 केवल फुल एच डी वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है एट सिक्सटी एफ पी एस, जबकि Dimensity 6300 यहाँ पर टू के वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है एट सिक्सटी एफ पी एस। तो इतना बड़ा डिफरेंस नहीं है, इसमें भी हम मामला जो है वो ओके ओके ही कहेंगे। अभी तक जी पी यू में Dimensity 6300 आगे निकल चुका है और परफॉर्मेंस में 695। अगर हम डिस्प्ले की बात करते हैं तो दोनों के अंदर ही सेम टू सेम डिस्प्ले का सपोर्ट है। दोनों ही फुल एच डी प्लस डिस्प्ले को सपोर्ट करते हैं अप टू 120 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट तक। काफ़ी ज़्यादा डिवाइसेज हैं जो 120 हर्ट्ज़ पे फिलहाल इन दोनों प्रोसेसर के साथ में मार्केट में आ रही हैं। रैम और स्टोरेज की बात करते हैं तो ऐसा लगता है कि दोनों की रैम और स्टोरेज बिल्कुल सेम टू सेम ही है, एक दूसरे की कॉपी की गई है। दोनों में dual channel L P D D R four x इक्कीस सौ तैंतीस मेगा हर्ट्ज़ तक क्लॉक है, twelve G B RAM up to maximum support करता है और U F S two point two storage का सपोर्ट है। अब परफॉर्मेंस को और जी पी यू को देखते हैं, अंततः स्कोर की बात करें तो लगभग सेम सा ही आपको मिलने वाला है, क्योंकि ऑलमोस्ट ऑल थिंग्स इसके अंदर सेम देखने के लिए मिलती हैं। 695 अगर परफॉर्मेंस में थोड़ा आगे निकलता है तो Dimensity 6300 इसे गेमिंग में पछाड़ देता है। तो Snapdragon 695 का जो अंततः स्कोर आता है वो 4,40,000 के आसपास आता है और Dimensity 6300 का 4,30,000 के आसपास आता है, तो लगभग बराबर ही है। अगर हम गीक बेंच स्कोर की बात करते हैं तो सिंगल कोर स्कोर में 908 स्कोर करता है 695 और 782 स्कोर करता है Dimensity 6300। अगर मल्टी कोर की बात करते हैं तो 2134 स्कोर आता है Snapdragon 695 का और Dimensity 6300 का आता है 2012। तो यहाँ पर भी सिंगल कोर में और डबल कोर में यानी कि मल्टी कोर में दोनों में ही हमें Snapdragon 695 आगे नज़र आता है। नेविक दोनों में इनेबल्ड है, दोनों के अंदर मिलता है। एआई इंजन भी दोनों के अंदर ही हमें यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। अगर हम वाईफाई की बात करते हैं दोनों में ही वाईफाई 5 का सपोर्ट है और ब्लूटूथ की बात करते हैं तो ब्लूटूथ 5.2 का दोनों के अंदर ही हमें सपोर्ट देखने के लिए मिल जाता है। अभी तक आपको देखकर ऐसा लग रहा होगा कि दोनों ही प्रोसेसर लगभग same to same performance provide कर रहे हैं। दोनों में ही फाइव जी मॉडम हमें अवेलेबल है। डाउनलोडिंग और अपलोडिंग स्पीड की बात करें तो यहाँ पर ज़्यादा तो नहीं है कि थोड़ा बहुत डिफरेंस हमें देखने के लिए मिल जाता है। Snapdragon 695 में two point five G B P S downloading speed है और Dimensity 6300 में three point three G B P S. Uploading speed six ninety five में one point five G B P S है, सिक्स थ्री डबल जीरो में one point two G B P S. अगर हम फाइनल कंक्लूजन पर निकलते हैं तो Snapdragon 695 और Dimensity 6300 लगभग ऑल एस्पेक्ट में हमें इक्वल ही नज़र आते हैं। एक जो बड़ा डिफरेंस देखने के लिए मिलता है वो हमें ये मिलता है कि Snapdragon 695 में कॉर्टेक्स ए सेवेंटी एट की कोर्स है, जबकि Dimensity 6300 में ए सेवेंटी सिक्स की कोर्स है। तो बेटर कोर्स हमें यहाँ पर देखने के लिए मिलती है, जबकि ये जो फासला है वो कम कर देता है Dimensity 6300 अपने जी पी यू के अंदर। वहाँ पर हमें बेटर जी पी यू देखने के लिए मिलता है माली का G fifty seven M C two जो वन गीगा हर्ट्ज तक क्लॉक है। तो ऐसे में हम ये कह सकते हैं कि दोनों में मुकाबला टाई रहा है, दोनों ही परफॉर्मेंस अंडर ट्वेंटी थाउजेंड आपको बेटर वैल्यू प्रोवाइड करेंगी। बाकी आप बताना आपके हिसाब से दोनों में से कौन विनर है। मेरे लिए तो ये मुकाबला टाई है।